High court में writ petition एक साल लेट दायर कर दी और लेट दायर करने की वजह से हाई कोर्ट ने वो writ petition डिसमिस कर दी। ऐसा हमारे चैनल के दर्शक श्यामलाल जी के साथ हुआ है, इसलिए उनका सवाल है कि सर क्या दोबारा कोई एप्लीकेशन लगाई जा सकती है या फिर क्या हम दोबारा writ petition दायर कर सकते हैं after dismissal of the writ petition on the ground of delay. अब यही सिचुएशन शायद आपके साथ हुई होगी या अगर नहीं हुई होगी तो हो सकता है भविष्य में होगी। ऑफ कोर्स मैं तो चाहता हूं कि आप में से किसी के भी लाइफ में केस करने के क्षण ना आए और उसके तकलीफ से आप ना गुजरे, यही मैं चाहता हूं। बट चलो, क्योंकि ये सवाल इन्होंने पूछा है, महत्वपूर्ण सवाल है, भविष्य में यही बात किसी के लाइफ में होती है तो वो क्या कर सकते हैं, इसलिए ये सवाल मैंने चुना है। तो श्यामलाल जी और मेरे सभी दोस्तों, अगर हाईकोर्ट ने डिले के ग्राउंड पे क्यों ना हो एक बार writ petition डिसमिस कर दी तो दोबारा उसी कोर्ट में writ petition दायर करने का कोई प्रावधान नहीं है, ऐसी कोई प्रैक्टिस भी नहीं है। आपको वो हाई कोर्ट की जो ऑर्डर है आपकी writ petition डिसमिस करने वाली, उसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करना होगा बाय फाइलिंग SLP, मतलब कि स्पेशल लीव पिटिशन, जिसका लिमिटेशन पीरियड होता है 90 days from the date of judgment of the high court. हाँ, एक रेमेडी आपके लिए दोबारा हाई कोर्ट में शायद उपलब्ध हो सकती है। मतलब शायद मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूं कि अगर कानून ने जो रेमेडी दी है उसमें जो बातें लिखी है, जो कंडीशंस लिखी है, वो फुलफिल होती होगी तो ही वो रेमेडी आप ले सकते हैं दोबारा हाई कोर्ट के सामने। वो है रिव्यू एप्लीकेशन। अब जब मैं रिव्यू एप्लीकेशन आप कर सकते हैं ऐसे कहता हूं तो आपकी आशाएं बहुत सारी पल्लवित हो जाएगी, मगर ध्यान रखें कोई भी मामले में रिव्यू आप दायर करके सक्सेसफुल नहीं हो सकते। रिव्यू एप्लीकेशन आप तभी दायर कर सकते कानूनन जब आपके केस में review petition या एप्लीकेशन दायर करने के लिए कानून ने दिए हुए ग्राउंड्स उपलब्ध होंगे, और कानून ने दिए हुए ग्राउंड्स आपके केस में उपलब्ध है या नहीं, यह बात आपको एक्सपर्ट से एग्जामिन करके तय करनी होगी। आपके सहूलियत के लिए जल्द से बता देता हूं कि रिव्यू एप्लीकेशन के लिए कौन से ग्राउंड्स हो सकते हैं। वैसे तो 3 ग्राउंड्स है कानून में, बट 2 ग्राउंड्स ज़्यादा चलते हैं। पहला ground, there is an error apparent on the face of record, यानी कि केस में जो जजमेंट हुआ है उस जजमेंट देते वक्त ऐसी गलती की है हाई कोर्ट ने जो फटाक से पकड़ में आ सकती है। Error apparent on the face of record, इसका मतलब है एकदम रिकॉर्ड के फेस पे वो गलती दिख पड़ती है। मतलब ये कि कानून कहता है कि वो गलती ऐसी होनी चाहिए जो एस्टैब्लिश करने के लिए बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट ना करना पड़े, क्विकली आप वो गलती दिखा सकें। तो ये एक ग्राउंड है, error apparent on the face of record. ये एरर जो है ये एरर ऑफ फैक्ट भी हो सकती है या एरर ऑफ लॉ भी हो सकती है। दूसरा ग्राउंड, अगर कोई ऐसा मटेरियल जो आपके पोजीशन में तब नहीं था मगर रिव्यू एप्लीकेशन दायर करते हुए आपके पोजीशन में आया और वो आप हाई कोर्ट के सामने writ petition दायर करते वक्त या करने के बाद रख नहीं सके, in spite of due diligence on your part, मतलब कि पूरी केयर लेने के बावजूद भी आप वो मटेरियल हाई कोर्ट के सामने नहीं ला पाए किसी कारणवश, और वो हाई कोर्ट का जजमेंट आने के बाद आपके पोजीशन में आ गई और वो चीज़ ऐसी है, चीज़ यानी कि एविडेंस या कोई डॉक्यूमेंट ऐसी है जो अगर आप हाई कोर्ट को दिखाए होते या अभी दिखाते हैं तो हाई कोर्ट ने दिया हुआ जजमेंट हाई कोर्ट चेंज करने में मजबूर हो सकता है। ये एक ग्राउंड हो सकता है। सेकंड और third, for serving the ends of justice, ये एक बहुत ही ब्रॉड ग्राउंड है, यानी न्याय करने के लिए भी आप हाई कोर्ट में रिव्यू एप्लीकेशन दायर कर सकते हैं। मगर ध्यान रखें ये बहुत ही ब्रॉड ग्राउंड है और इस ग्राउंड पर बहुत ही कम रिव्यू एप्लीकेशंस एंटरटेन किए जाते हैं। तो ये बात है जो हाई कोर्ट में एक बार आपकी केस डिसमिस हो गई तो आप ज़्यादा से ज़्यादा review petition कर सकते हैं, सिर्फ तभी जब review petition करने के ग्राउंड्स वहाँ उपलब्ध हो, और इस तरह के ग्राउंड्स वहाँ उपलब्ध हो ऐसा सर्टिफिकेट कम से कम Bombay high court appellate side rules में मैंने पढ़ा, जो वकील review petition दायर कर रहे हैं उन्हें देना पड़ता है और केस के साथ जोड़ना पड़ता है। इतना सब फॉर्मेलिटी कंप्लीट करने के बाद ही review petition हो सकती है। तो आप देखें आपके केस में ऐसी कोई फैक्ट है या नहीं। ऑफ कोर्स इसके लिए आपको तो एक्सपर्ट लॉयर के पास ही जाना पड़ेगा, मतलब कि जिनसे आपने ये केस कराई है उन्हीं वकील साहब से आप सलाह ले सकते हैं या आपके चॉइस के किसी भी वकील साहब से ये सलाह ले सकते हैं। तो to sum up, high court के जजमेंट के खिलाफ पहली बात आप सुप्रीम कोर्ट में स्पेशल लीव पिटीशन दायर कर सकते हैं 90 डेज़ के अंदर, और दूसरा आप हाई कोर्ट के सामने review petition दायर करते हैं सिर्फ तभी जब वो सर्कमस्टांसेस मौजूद है, जब ग्राउंड्स मौजूद है review petition दायर करने का।